निम्की मुख्या ने पकड़ लिया बब्बो जी का कॉलर दिखा दिया अपना दम सास अनारों देखती रह गई घर के बाकी लोग भी चिलाते रह गए मगर निम्की ने तो बड़े ही आत्म विश्वास के साथ भर पूर गुसा दिखाते हुए बब्बु जी का कॉलर पकड़ कर उन्हें उठा लिया और करने लगी सवाल कि आखिर क्यों अन्याय किया किसी गरीब के साथ विश्वास के साथ निया तरही लिजिए उन्हें परके सफ निया तो नेकित नियागा निया पन्चायत निर्नाइ वो निम्की आज मुख्या जाने वाली होती है बदेन अनारो बड़ती कि बबुझ आएगा तो मुख्यापती है तो वहाँ पर किसी की गाड़ी को कुचल देते हैं और आक्चलि यही कुचलते हैं किसी की गाड़ी को और यहीं जाकर दिसिजन सुना देते हैं वो निम्की को सचा ही नहीं पता होती है वो तो बाद में बीडियो आके मुझे सब सच बताता है कि ऐसा ऐसा है तुमको तो पता नहीं तुम्हारे पती ने क्या खिया है और वो गुसे में आके वो कॉल अप पकड़ के बोलते हैं आपने गलत क्यों क्या गाओ वालों के साथ अन्याय कर दिया आपने न्याय करना चाहिए था मगर कहान में ट्विस्ट ये है कि बब्बु जी ने तो गुसे के बदले जता दिया प्यार कुछ ऐसी बात कह दी कि निमकी जो कुछ देर पहले गुसा दिखा रही थी वो बब्बु जी के गले लग गई क्योंकि बब्बु जी ने कह दिया कि वो तो अम्मा जी के कारण मजबूर है वरना वो भी निमकी से बहुत प्यार करते हैं तो लीजे इस कहानी में एक और विस्ट आगया ये सबकुछ एक सपना है और सपने में निमकी बब्बु जी पर गुसा और प्यार दोनों ही लुटा रही है मगर हकिकत कुछ और है हकिकत में तो वो बब्बु जी और परिवार वालों की बाते सुनकर बहुत दुखी हो गई थी और बाते सुनकर अपने कमरे में चली गई थी और अनारो अपने बेटे की पहली मुख्यागिरी देखकर बहुत खुश हो रही थी ABP News Report